आप सभी की तरह मेरे चेहरे पे भी बाल है, लेकिन इसको साफ़ कराने के लिए मैं पार्लर नहीं जाती हूँ। मैं अपने फेस पे क्या लगाती हूँ, किस तरीके से facial hair को घर पे हटाती हूँ बिना स्किन को नुकसान पहुँचाए, मेरा स्किन काला भी नहीं पड़ता है और बड़े ही आराम से facial hair साफ़ हो जाता है। आज के इस वीडियो में वही आप लोग को बता रही हूँ किस तरीके से मैं घर पे दो मिनट में साफ़ करती हूँ। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने स्किन का खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे। जैसे कि टाइटल और थंबनेल देख के आप लोग को आइडिया लग गया होगा कि आज मैं किस तरह का वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे तो बहुत सारा इस टॉपिक पर वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन आज का जो होम रेमेडी है थोड़ा हटके है, अलग है। तो आज जो रेमेडी हम तैयार करने वाले हैं गुलाब जल से, जैसे कि टाइटल और थंबनेल में आप लोग देखे होंगे, तो गुलाब जल का यूज करके आज हम एक ऐसी कमाल की रेमेडी तैयार करने वाले हैं जिसका यूज करके हम घर पे दो से तीन मिनट में facial hair को साफ कर लेंगे। तो इस रेमेडी को तैयार करने के लिए आपको दो से तीन चम्मच ले लेना है गुलाब जल। जो स्टेप बता रही हूँ, जिस तरीके से इसे बना रही हूँ, सेम इसी तरीके से बनाइएगा। अगर इसमें से आप कुछ भी स्किप करेंगे या तो इसमें से कुछ भी आपकी स्किन को ना सूट करता हो फिर आप उसे स्किप कर देंगे तो फिर उतना अच्छा ये काम नहीं करेगा, क्योंकि इस तरीके से मैं बहुत बार यूज कर चुकी हूँ और सेम इसी तरीके से बनाकर लगाइएगा। सबसे पहले हम यहाँ पे दो चम्मच गुलाब जल लिए हैं भर के। हर किसी के चेहरे पे बाल की समस्या है और आप लोग की तरह मेरे फेस पे भी काफ़ी सारा बाल है। ऐसा नहीं है कि मेरा स्किन क्लीन है, और हर एक महिला के फेस पे बाल की समस्या होती है, किसी के फेस पे कम तो किसी के फेस पे ज़्यादा। तो मेरे फेस पे फ़िलहाल कम है, लेकिन फिर भी मैं इसे हटाने के लिए पार्लर नहीं जाती हूँ। तो जो रेमेडी आज आप लोग को बता रही हूँ, मेरे बताए हुए तरीके से इसे बना करके लगाइए, रिजल्ट आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। दो चम्मच गुलाब जल में आपको आधा चम्मच ऐड कर देना है बेसन, जो कि चने का दाल का होता है, ठीक है जी। बेसन बहुत पुराने ज़माने से यूज होता आ रहा है, दादी और नानी के ज़माने में भी ये यूज होता था और बहुत सारे फेस पैक में हम इसे यूज करते हैं। ये फेस को क्लीन भी करता है, टैनिंग और मैल को तो साफ करता है, साथ में facial hair को भी ये हटाने में मदद करता है। तो आधा चम्मच हम इसमें बेसन लिए हैं। तीसरी चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं एक चम्मच भर के चावल का आटा। जी हाँ, चावल का आटा स्किन को तो ब्राइट करता ही करता है, साथ में facial hair को हटाने में मदद करता है। ज़बरदस्त इसका रिजल्ट मिलता है हमारे फेस पे। चावल का आटा अगर सही तरीके से यूज कर लिया जाए तो ये हमारे कई स्किन प्रॉब्लम को जड़ से ठीक कर देगा। पर आप लोग के साथ जो मैं वीडियो शेयर करती हूँ, सबसे पहले आप लोग खुद गलती करते हैं, वीडियो को पूरा देखते नहीं हैं, तो पूरा देखा करिए, पूरी जानकारी लिया करिए। अब इसमें जो हम ऐड कर रहे हैं फ्रेंड, आधा चम्मच भर के इसमें हम डाल रहे हैं फिटकरी का पाउडर, यानी कि एलम।
अगर आप मेरे पुराने व्यूअर हैं तो आप लोग को पता होगा कि खास करके facial hair को हटाने के लिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा फिटकरी का यूज करती हूँ। कोई भी पैक बनाती हूँ तो उसमें थोड़ा सा फिटकरी का यूज ज़रूर करती हूँ, क्योंकि ये facial hair को जड़ से रिमूव करता है, उसके ग्रोथ को रोकता है। और फिटकरी ही एक ऐसी इंग्रेडिएंट है जो हमारे facial hair के ग्रोथ को बहुत ज़्यादा कम कर देता है। तो हम यहाँ पे आधा चम्मच फिटकरी लिए हैं। इसका पाउडर बड़े ही आराम से बन जाता है, बनाकर रख भी सकते हैं। या तो आपके पास पत्थर है तो जब भी आप इस तरीके का पैक लगाने जाते हैं तो थोड़ा सा पत्थर को पीस लेंगे तो बहुत अच्छा से बन जाएगा पाउडर। अब इसमें हम बिल्कुल चुटकी भर, ज़्यादा नहीं, चुटकी भर ऐड कर रहे हैं कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर का इसमें ए रोल है। जैसे कि जब भी हम बार बार फेस पे थ्रेडिंग करा लेते हैं तो स्किन बहुत ज़्यादा काला पड़ जाता है, डार्क हो जाता है। तो ऐसे में कॉफ़ी स्किन को ब्राइट भी करेगा और साथ में facial hair को भी ये हटाएगा। और इसमें हम आधा चम्मच और गुलाब जल डाल दिए हैं क्योंकि ये थोड़ा सा मुझे गाढ़ा लग रहा था। अब इसे स्पून से हम अच्छे से मिक्स करके देखेंगे कि इसमें जो नेक्स्ट चीज़ जाएगी वो कितना पड़ेगी, क्योंकि इसे ज़्यादा हमें गाढ़ा भी नहीं करना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। अभी इसमें एक दो सामग्री और जाएगा, तो वीडियो पर बने रहिएगा। अभी ये पूरी तरीके से बन के तैयार नहीं हुआ है। इतना डीपली जानकारी मैं इसलिए दे रही हूँ क्योंकि आप लोग बाद में कमेंट करके पूछते हैं, तो इसलिए मैं एक एक स्टेप आप लोग को दिखा दे रही हूँ ताकि आपको बाद में कमेंट करके ये ना पूछना पड़े कि ये कैसे बनाना है, वीक में कितनी बार लगाना है। ध्यान से वीडियो को देख लीजिएगा, ये वीडियो आपके बड़े काम आ सकता है, आपको पार्लर जाने से छुटकारा दिला सकता है। जी हाँ, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। नेचुरल तरीके से अगर आप facial hair को हटाएंगे या तो बॉडी हेयर्स को हटाएंगे तो वो आपकी स्किन को नुकसान नहीं करेगा और आपके फेस पे दोबारा से जो बालों की ग्रोथ आएगी वो बहुत कम मात्रा में आएगी। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है और जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है नेचुरल तरीके से इसका ट्रीटमेंट किया जाए तो दोबारा से बाल बहुत कम आता है। बाकी आप लोग की मर्जी, आप इसे यूज कर सकते हैं या तो वीडियो देखकर जा सकते हैं, क्योंकि आप लोग तो लगाते हैं नहीं, सिर्फ वीडियो देखकर ही आप लोग जज कर लेते हैं कि ये काम नहीं करेगा। तो ऐसा ना करें, एक आध बार लगाएं, नहीं रिजल्ट मिलता है उसके बाद कमेंट करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा। इन सभी को स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके हमें इसे दो मिनट के लिए रख देना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, फूल जाए। इसे फेस पे कैसे लगाना है चलिए देख लेते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसे लगा करके मैं तीस मिनट के लिए छोड़ दी थी। इतना जल्दी ये सूखेगा नहीं क्योंकि इसे फेस पे लगाने के बाद जल्दी से सूखता नहीं है इस तरह का पैक। और इस टाइम ठंड है, ठंड में कुछ भी हम अपने फेस पे लगाते हैं तो जल्दी वो ड्राई नहीं होता है। तो इसे लगाकर आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। मैं तीस मिनट का टाइम दी थी, पर इसे लगाकर हमें बैठना नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप फेस पे लगाए हैं तो बैठे रहेंगे, जी नहीं, आप अपना काम करते रहिए।
बाकी ये आपके फेस पे ड्राई होता रहेगा। तो हम तीस मिनट का टाइम दिए थे और अच्छे से फेस पे चिपक गया है, पूरी तरह से ड्राई हो गया है। अब इसे हमें किस तरीके से निकालना है वीडियो में आप लोग देख सकते हैं। एक एक स्टेप आप लोग को दिखा रही हूँ किस तरीके से मसाज कर रही हूँ। एक उंगली की सहायता से बालों के अपोजिट डायरेक्शन में मसाज करके निकाल रही हूँ। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा मसाज करेंगे तो जितना भी बाल होगा वो टूट के निकलेगा। बड़ा ही अच्छा ये काम करता है। हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आपके चेहरे पे बहुत बालों की ग्रोथ है, दाढ़ी मूछ की तरह दिखता है, तो ऐसे में आप इसे लगाना शुरू करिए। अगर सर्दियों में आपका स्किन बहुत ज़्यादा काला पड़ गया है, टैनिंग बहुत ज़्यादा आपके फेस पे हो गई है, या तो बहुत ज़्यादा facial hair का ग्रोथ आ गया है, पार्लर नहीं जा रही हैं, तो जाइएगा भी मत। इस तरीके का रेमेडी आप रोज़ लगा सकती हैं। अगर आपके पास टाइम है तो इसे रोज़ लगाइए और एक हफ्ता करके देखिए आपके चेहरे पे जो रिजल्ट आपको दिखेगा, खुशी से झूम उठेंगी, पार्लर नहीं जाएंगी, इतना मैं आपको गारंटी दे रही हूँ। तो इस पैक को अच्छे से मसाज करके निकाल लेना है ताकि फेस से सारा हट जाए। मैं सिर्फ उसी एरिया पे मसाज की हूँ जहाँ पे थोड़ा बहुत बाल था। पूरे फेस पे मसाज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी हद तक ये स्किन पे चिपक गया है और इसे निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा अगर पूरे फेस पे मसाज करेंगी तो। लेकिन उस केस में आप मसाज कर सकती हैं अगर आपके चेहरे पे बहुत बाल है तो। सिर्फ दाढ़ी मूछ है तो आप सिर्फ उसी एरिया पे मसाज करिएगा जहाँ पे बहुत ज़्यादा बाल है। अच्छे से क्लीन करके मैं दिखा रही हूँ, रिजल्ट आप लोग के सामने है। खुद आप कमेंट करके बताइएगा मेरे फेस पे आप लोग को रिजल्ट दिख रहा है कि नहीं। अगर आप टीनेज में हैं तभी आप इसे यूज कर सकती हैं, या तो आपका एज चालीस साल है, तीस पार कर चुकी हैं और आपके फेस पे बहुत ज़्यादा बालों की ग्रोथ है, तब भी आप इसे लगा सकती हैं। I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू हैं और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा।